तो चले शुरू करते हैं यह 9th class का mathematics है part 1 और chapter का नाम है real numbers तो इसका हम आज introduction पढ़ेंगे सबसे पहले चीज जो है वह number line है यह number line वह है कि वह line होती है align where we show numbers यहां पर हम number denote करते हैं फारिक साथर हम कोई लाइन ड्रा करेंगे इस पर हम numbers denote करेंगे यहां से 0 तो इसके right side है इसमें positive numbers show करेंगे और इसका left side है इस negative numbers show करेंगे तो इसको हम number line करेंगे तो इसको हम number line करें मुझस भी कहते हैं और जो ये डिनोट किया जाता है वो n से डिनोट किया जाता है उसके बाद whole numbers है whole numbers होते हैं जो start होते हैं zero से यानि वो numbers जो zero से start होते हैं उनको हम whole numbers कह statement है जयनिए zero one two upto infinity और यह हम देनोट करते हैं द दब है उसके बाद जो त्यीसरा चीज हमआरा हम आता है वह है integer integer million numbers होते हैं यह जिसमें बец positive as well as negative numbers अते हैं यह नहीं all positive az negative numbers including zero उनको जीने for example –3 smaller nano 미 this one to जो इंटीजर्स है यहां जो पूरा सेट है वह हम जर्ड से डिनोट करते हैं उसके बाद जो चोत्वा चीज है वह है रेशनल नमबर्स ऐसे नमबर्स होते हैं जो हम लख सकते हैं पी-वाइक की फार में यहां पर एक और चीज है कि क्यो जीरो नहीं होना चाहिए अगर क्यो जीरो बन गया जो भी वह नंबर वह नॉट डिफाइनल वह नॉट जाता है जेख्शंबल करते हैं इसाँ इस तरह फिरेशन नमबर है क्योंकि जिसका कुछ नहीं होता है अगर हम मदेने है दो एता है बन लिए उसका यह कंडिशनल के क्यों गया1 आगर 10 तो प्र मने करिकह के बाताός हो क्या note यहाँ पर याद रखना है there are infinitely many rational numbers between any two given rational numbers यह दो rational number के धर्मियान बहुत सारे rational numbers आते हैं तो यह चीज़ आते हैं उसके बाद हम exercise पर आते हैं और हमारे exercise का जो पहला question है वो यह कहता है कि Is zero a rational number? Can you write it in the formula PYQ? जो P and Q are integers ठीक है and Q is not equal to zero वही condition फिर दीक है इसका जो solution है Yes, zero is a rational number because we can write zero in the form of 0 by 2, 0 by 4 0 by 5, 0 by 6 क्योंकि यहाँ पर zero आ सकता है लेकिन नीचे zero नहीं आ सकता है तो इसका मतलत है zero का हम नीचे कुछ भी धना यानि zero के denominator हम कोई भी number डाल सकते हैं तो वह P and Q के फार में आ गया है और उसका हम rational number कह सकते हैं उसके बाद हमारा जो दूसरा question है वह यह कहता है कि हमें six rational numbers find करने हैं between three and four यानि three and four numbers दो दिये गए हमें तो इसके दर्मियान हमें क्या करना है कि हमें six rational number find करने हैं ठीक है इनको यह जो जिस चीज़ से में multiply करूंगा उसी चीज़ से नहीं जिस number से मैं multiply करूंगा उसी number से मैं divide भी करूंगा यह दोनों side से दोनों number के साथ ताकि कोई फारक नहीं पड़ेगा क्योंकि साथ साथ मैं फिर से काट सकता हूं तो obviously मेरा number और फिर से वापस आएगा तो मैंने इसको multiply किया है 7 से अब अगर हम इसको multiply करेंगे 7 3000 हो गया 21 divided by 7 ठीक है into 47 4000 28 divided by 7 तो अब हम obviously लिख सकते है 21 के बाद आता है 22 22 divided by 7 23 divided by 7 ठीक है तो हमने इस तरह से फिर किया 22 divided by 7 23 divided by 7 24 divided by 7 अब तो हम आराम से यहाँ छे number लिख सकते हैं और यहाँ पर यह जरूरी नहीं है कि आप 7 लिखो आप 8 भी लिख सकते हो 9 10 अब ता यह चीज़ कंडिशन याद रखनी है कि जो भी इन number इन दो numbers का जो add है उससे ज्यादा उससे जो इन दो number से जो भी sum आएगा उस sum से ज्याद उस sum के ज्यादे से multiply इसको करना है यहाँ अगर फार इसंपल four plus three हो गया seven यह seven यह इससे ज्यादा जो भी number है उससे multiply कर सकते हैं और अगर हम इस seven से यहाँ इनके sum के sum इनके sum से कम multiply करेंगे तो वहाँ पर हमें बराबर छे number नहीं मिल सकते हैं कम rational number मिल सकते हैं तो अभी जितने हमें जितना ज्यादा rational number हमें चाहिए उतना बड़ा number होना चाहिए multiply करेंगे ठीक है यह हो गया question number two उसके बाद है हमारा हमारे पास question number three क्या हमें बोल रहा है कि हमें यही same question है हमें five orational numbers between three and four यानि between three by five and four by five इससे पहले जो question था उसमें हमें denominator नहीं दिया गया है लेकिन इस question में हमें denominator दिया गया है तो अब हम बस वही procedure follow करेंगे same question है मैंने यहाँ पे 7 multiple लेकिए आपको कोई और भी number भी multiply कर सकते हो तो मैंने यहाँ पे इस side multiple seven के है इस side multiple seven के है 73021 divided by 7535 ठीक है इस तरह यहाँ से भी 74028 divided by 7535 ठीक है तो उसके बाद यह आया 22, 21 के बाद obviously 22 बाद है 22 divided by 35, 23 divided by 35 इस तरह हम 6 पर आराम से लिख सकते हैं और यहाँ पे फिर से में यह बाद बताओं कि यहाँ पे जुरूरी नहीं आप साथ ही multiply कर रहा हो आप 8, 9, 10 जो भी आपके मरजे हैं आप वह number multiply कर सकते हो उसके बाद है हमारा चोता question जो एन इस exercise का चोता question जो है यह क्या बोल रहा है state true or false हमें बताना है कि यह जो भी नीचे पाट दिये गए है वह सही है यह गलत है और हमें अपना reason भी देना है तो पहला जो पाट है वह यह है every natural number is a whole number यानि हमें यह question दिया गए कि जो भी natural number है यानि हर कोई जो भी natural number है वह whole number है यानि हमें पाट लिया और whole numbers वह वह number होते है जो zero start होगे तो obviously बात यह है कि जो भी natural numbers है वह यहां पे whole numbers में आते हैं यानि जो भी natural numbers है वह सारे के सारे whole numbers में आते हैं तो इसका मतलब है every natural number is a whole number यह बात बिलकुल दुरस्त है तो इसके बात जो दूसरा पाट है हमारा वह यह है कि every integer is a whole number यानि हर कोई जो भी integer है वह whole number है तो integers क्या होते हैं integers मैंने इससे पहली बता है कि जो numbers यानि minus infinity to positive infinity तक जो भी numbers आते हैं including zero उनको integers कहते हैं whole numbers zero one two यानि zero start होते हैं minus two integers में आता है लेकिन minus two whole numbers में बिलकुल नहीं आता है तो इसका मतलब है यह statement गलत है every integer is not a whole number इसके बाद जो हमारा तीसरा पार्ट है यानि तीसरा पार्ट बोल रहा है कि every rational number is a whole number जो भी rational number है यानि हर कोई जो rational number है जो हम पार्ट नहीं इससे पहली उता है फार्ट यानि इससे पहली बता है फार्ट इससे 1 by 2 है 3 by 2, 5 by 2 है यह सिरा minus 5 by 9 है जीतने जैसे भी लिख सकते है यानि स्टार्ट होते है तो इसका मतलब है अगर हम यांपे 3 by 2 लेंगे 3 by 2 चुकि एक rational number है तो इसका मतलब भी जो इस्टेटमेंट है यह गलत है क्योंकि एवरी रेशनल नमपत इस नाटे फोले है थैक यू लाइक शेर और सब्सक्राइब